Namskar, Astrology pro चैनल में मैं दीपक लोहनी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। वैदिक ज्योतिष में बुध ग्रह विश्लेषण, संचार, विपणन, गणनात्मक क्षमता, छोटे भाई बहन, शौक, हाथ के कौशल, बुद्धि और त्वरित निर्णय लेने आदि का प्रतिनिधित्व करता है। वृषभ को राशि चक्र का दूसरा चिन्ह माना जाता है, जिसके अधिपति शुक्रदेव है, जिनके साथ बुध का मित्र संबंध है। जब बुध ग्रह वृष राशि में गोचर करते हैं तो मानसिक संवेदनाओं में कुछ कमी आती है, जिसकी कुंडली में बुध पृथ्वी तत्व की राशि जैसे वृषभ में होते हैं तो ऐसे जातकों का स्वभाव धीरे धीरे बोलने का होता है। वह धीरे धीरे बोलते हैं, अक्सर प्रत्येक शब्द को बड़ी सावधानी से चुनकर अपने मुंह से निकालते हैं। वृषभ राशि में बुध ग्रह की चंचलता बहुत कम हो जाती है। ऐसे लोग भौतिक और सांसारिक ज्ञान वाले होते हैं। ऐसे लोग कल्पना नहीं कर सकते कि क्या हो सकता है, क्योंकि वह जानते हैं कि वास्तविकता क्या है। बुध ऐसी चीजों का निर्माण करना चाहते हैं जो स्थायी, मूर्त और स्थिर हों। धन और संपत्ति बढ़ाने के लिए ऐसे जातकों को आवश्यक चीजें करनी होती हैं। ऐसे में बुध का वृषभ राशि में गोचर 1 मई 2021 को सुबह पांच बजकर बत्तीस मिनट पर होने जा रहा है। बुध ग्रह इस राशि में 26 अप्रैल 2021 सुबह सात बजकर पचास मिनट तक रहेंगे। इसके बाद उनका गोचर मिथुन राशि में हो जाएगा। बुध ग्रह के इस गोचर से हमारे 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसके बारे में आज इस वीडियो पर चर्चा करेंगे। उससे पहले अगर कोई दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि के जातकों के लिए बुध तीसरे और छठे भाव के स्वामी होते हैं। मेष राशि के जातकों के लिए बुध का यह गोचर द्वितीय भाव में होने जा रहा है, जिसे वाणी और परिवार का भाव माना जाता है। इस समय दौरान आपकी वाणी में मधुरता देखी जाएगी और परिवार के साथ आपके संबंध मजबूत होंगे। परिवार में खुशी का माहौल देखा जाएगा। नौकरी पेशा लोगों को इस समय दौरान लाभ प्राप्त होगा। कारोबार करने वाले लोग अपने रास्ते में कुछ बाधाओं का सामना जरूर कर सकते हैं। स्वास्थ्य की बात करें, आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। इस गोचर काल को और अधिक शुभ बनाने के लिए बुधवार के दिन फलों का दान करें। बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि के जातकों के लिए बुध दूसरे और पांचवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल के दौरान वह वृष राशि में ही गोचर करने जा रहे हैं।
यानी आपके प्रथम भाव में, लग्न भाव में बुध का गोचर रहेगा। व्यक्तिगत और पेशेवर क्षेत्रों में स्थितियां संभालने के लिए आप सकारात्मकता और सौम्यता दिखाएंगे। इस समय दौरान आप लाभ प्राप्त करने में सफल रहेंगे। आपके व्यक्तित्व में चंचलता देखी जाएगी। पेशेवर क्षेत्र में बुध की यह स्थिति आपको जिज्ञासु बना सकती है। इस समय दौरान आपका व्यक्तित्व आकर्षण से भरा रहेगा। रिश्तों में सकारात्मकता और खुशी की भी अधिकता इस समय में आपको देखी जाएगी। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करने में आप सफल रहेंगे। संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार प्राप्त हो सकता है। इस गोचर काल को और अधिक शुभ बनाने के लिए रोजाना सूर्योदय के समय राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए बुध पहले और चौथे भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल के दौरान बुध आपके बारहवें भाव में गोचर करेंगे, जिसे व्यय का भाव माना जाता है। इस गोचरी स्थिति में बुध आपके खर्च, अवांछित स्थितियां, नुकसान, विदेशी लाभ और आध्यात्मिकता के बारहवें भाव में गोचर कर रहे हैं। व्यावसायिक दृष्टि से यह समय आपके आत्मविश्वास में गिरावट लेकर आ सकता है और आपको तनावग्रस्त और चिंतित कर सकता है। आपको इस समय दौरान कुछ जरूरी कामों को रोककर चलने की आवश्यकता होगी। छात्रों के लिए परीक्षा में सफल होने के योग बनते दिखाई दे रहे हैं। आंखों और त्वचा से संबंधित कुछ परेशानियां इस बीच में आपको देखने को मिल सकती है। इस गोचर काल को शुभ बनाने के लिए अपने सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली में पांच छह कैरेट का पन्ना रत्न धारण करें। बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए बुध बारहवें और तृतीय भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल के दौरान वह आपके एकादश भाव में गोचर करेंगे। बुध का यह गोचर आपके लिए अनुकूल और शुभ परिणाम लेकर आएगा। वह लोग जिनका व्यवसाय विदेशों से जुड़ा है और जो बहुराष्ट्रीय कंपनियों में काम करते हैं, उन्हें इस महीने में अच्छा लाभ प्राप्त होगा। इस अवधि के दौरान आपकी कामनाओं और इच्छाओं की पूर्ति देखी जाएगी। व्यावसायिक रूप से इस अवधि में प्रयासों में आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। विवाहित जीवन में कुछ मामूली विवाद देखने को मिल सकते हैं। नौकरी और व्यवसाय के क्षेत्र में यह गोचर शुभ फलों को देने वाला होगा। इस गोचर काल को और अधिक शुभ बनाने के लिए घर में हरे पौधे या मनी प्लांट का पौधा लगाएं। इससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। बात करते हैं सिंह राशि।
सिंह राशि के जातकों के लिए बुध ग्यारहवें और दूसरे भाव को शासित करते हैं और इस समय बुध पेशे और करियर के दसवें भाव में गोचर करने जा रहे हैं। पेशेवर रूप से यह अवधि आपके अनुकूल रहेगी। आपकी रचनात्मक और संगठनात्मक कौशल में वृद्धि देखी जाएगी और आप सभी कार्य कुशलता और उत्पादकता के साथ पूरा कर पाएंगे। आपके कार्य क्षेत्र में आपको अपने वरिष्ठों का साथ देखने को मिलेगा। जीवन साथी के साथ इस समय दौरान आप अच्छा समय बिताएंगे। इस समय दौरान आप किसी संपत्ति की भी खरीद कर सकते हैं। हाँ, इस समय दौरान आप अपने को कहीं अनैतिक कार्यों में बढ़ने से रोकें। इस गोचर काल को अधिक शुभ बनाने के लिए बुधवार के दिन बुध के बीज मंत्रों का जाप करें। बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों के लिए बुध पहले और दसवें भाव के स्वामी होते हैं और भाग्य उच्च शिक्षा के नवम भाव में बुध का गोचर होने जा रहा है। इस समय दौरान कन्या राशि के जातक को भाग्य का हर हमेशा इस समय दौरान की अवधि में साथ देखने को मिलेगा। वह जो भी कार्य करेंगे उनके पक्ष में उसका रिजल्ट आएगा। लेकिन सभी प्रयासों में सफलता पाने के लिए आपको मेहनत और एकाग्रता बनानी होगी। व्यावसायिक जीवन में भी लाभ की प्राप्ति देखने को मिलेगी। इस अवधि के दौरान आपको वित्तीय लाभ मिलने की संभावना बनती है। अपने भाई बहनों से आर्थिक मदद भी आप इस गोचर काल के दौरान ले सकते हैं। इस समय दौरान आपका झुकाव कला, लेखन और अभिनय की ओर बढ़ सकता है। इस गोचर काल को और अधिक शुभ बनाने के लिए बुधवार के दिन गाय को चारा खिलाइए। बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि के जातकों के लिए बुध बारहवें और नौवें भाव के स्वामी होते हैं। वर्तमान परिवर्तन के दौरान मनोगत विज्ञान, अनिश्चितता, अचानक लाभ आदि के आठवें घर में बुध का गोचर होने जा रहा है। इस गोचर के दौरान तुला राशि के जातकों को नई चीजें सीखने और तलाशने की इच्छा होगी, इसलिए इस राशि के जातक आध्यात्म और साथ ही भौतिकता की ओर भी आकर्षित रहेंगे। इस समय दौरान आपको पैतृक संपत्ति से लाभ की प्राप्ति हो सकती है। इसके अलावा इस गोचर के दौरान कुछ गुप्त धन की प्राप्ति के भी योग बनते दिखाई दे रहे हैं। कार्य क्षेत्र में आप अपने वरिष्ठों के साथ बहस ना करें, यह आपको मुश्किल में डाल सकती है। इस गोचर काल को और अधिक शुभ बनाने के लिए हफ्ते में दो दिन घर में कपूर जरूर जलाएं। इससे आपको बुध की कृपा प्राप्त होगी।
बात करते हैं वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बुध सातवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। वृषभ राशि में बुध का यह गोचर आपके लिए जीवन साथी, रिश्ते और साझेदारी के सातवें भाव में होने जा रहा है। व्यक्तिगत रूप से यह गोचर अवधि आपके लिए थोड़ी कठिन हो सकती है, क्योंकि आपके और आपके जीवन साथी के बीच टकराव की स्थिति बनने के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं। इसलिए आपको अपने व्यक्तिगत मामलों में शांति से हल निकालने की कोशिश करनी चाहिए। व्यावसायिक और साझेदारी में व्यवसाय करने वाले जातकों के लिए यह गोचर शुभ परिणाम लेकर आएगा। इस राशि के जातकों को स्वास्थ्य से जुड़ी कुछ समस्याएं इस गोचर के दौरान देखने को मिलेंगी। नया व्यवसाय या नया कारोबार शुरू करने के लिए यह समय अच्छा साबित होगा। इस गोचर काल को और अधिक शुभ बनाने के लिए प्रतिदिन माता सरस्वती की पूजा करें। बात करते हैं धनु राशि। धनु राशि के जातकों के लिए बुध सातवें और दसवें भाव के स्वामी होते हैं। बुध का यह गोचर दैनिक मजदूरी, प्रतियोगिता, शत्रु और रोग के छठे भाव में होने जा रहा है। इस गोचर के दौरान कारोबारियों और पेशेवर लोगों को कार्य को विस्तार देने की अपनी योजनाओं पर ध्यान देना चाहिए। इस दौरान आप अगर अपने मूल कामों को करते रहे तो उसमें आपको लाभ की प्राप्ति होगी। नौकरी पेशा जातकों के लिए कार्य क्षेत्र में अच्छे प्रदर्शन करने और लाभ प्राप्त करने के योग बनते दिखाई दे रहे। निजी जीवन में भी सब कुछ सुचारू रूप से चलेगा और इस समय घर में शांति का भी माहौल बना रहेगा। इस समय दौरान जीवन साथी का स्वास्थ्य कुछ खराब रह सकता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। इस गोचर काल को शुभ करने के लिए प्रतिदिन गाय को हरा चारा खिलाइए। बात करते हैं मकर राशि। मकर राशि के जातकों के लिए बुध छठे और नौवें भाव के स्वामी होते हैं और इस समय यह प्यार, रोमांस, शिक्षा और संतान के पांचवें घर में गोचर करने जा रहे हैं। इस समय दौरान छात्रों के लिए यह समय विशेष अच्छा रहने वाला है और शादीशुदा जातकों को संतान प्राप्ति के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं। जिन जातकों के संतान है उन्हें अपने संतानों से शुभ समाचारों की प्राप्ति हो सकती है। सट्टे और लॉटरी से भी इस समय में आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। हालांकि इन कार्यों से दूरी बनाकर रखनी चाहिए। कार्य क्षेत्र में स्थानांतरण के योग भी बनते दिखाई दे रहे हैं। इस समय दौरान आपकी पदोन्नति भी हो सकती है। इस गोचर काल को और अधिक शुभ बनाने के लिए भगवान गणेश को दूर्वा अर्पित करें।
बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि के जातकों के लिए बुध पांचवें और आठवें भाव के स्वामी होते हैं और इस समय सुख, विलासिता, घर और मां के चौथे भाव में गोचर करने जा रहे हैं। इस गोचर के दौरान बच्चों से संबंधित चिंता और कुछ मानसिक तनाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि बुध पंचम भाव के स्वामी हैं। छात्रों को पढ़ाई में ध्यान केंद्रित करने में कुछ कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। इस समय दौरान कार्य क्षेत्र में कुछ उतार चढ़ाव देखने को भी मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में वांछित परिणामों को प्राप्त करने के लिए कुछ अधिक प्रयास करने की जरूरत होगी। इस गोचर काल के दौरान आपको ड्राइविंग करते समय सोच समझकर और अच्छी तरह से ड्राइविंग करनी है, क्योंकि इस गोचर काल के दौरान दुर्घटना और चोट लगने के भी आसार बनते दिखाई दे रहे हैं। इस गोचर काल को शुभ बनाने के लिए बुधवार के दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि की। मीन राशि के लिए बुध चौथे और सातवें भाव के स्वामी होते हैं। इस गोचर काल के दौरान साहस, यात्रा, महत्वाकांक्षा और भाई बहनों के तीसरे भाव में गोचर करेंगे। इस गोचर काल के दौरान संचार कौशलों में सुधार देखने को मिलेगा। आर्थिक रूप से भी यह अवधि सुधार होने की संभावना बनती है। कार्यस्थल पर एक अच्छा प्रभाव बनाने के लिए समय सीमा से पहले कार्यों को अच्छी तरह पूरा करने की आपको जरूरत पड़ेगी। स्वास्थ्य के लिहाज से यह गोचर आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। व्यवसाय के क्षेत्र से जुड़ी हुई यात्राएं इस समय आपको लाभ प्रदान करेंगी। इस गोचर काल को शुभ बनाने के लिए जरूरतमंद लोगों को बुधवार के दिन भोजन कराएं। तो यह था बुध का राशि परिवर्तन, जिसका हमारे बारह राशियों पर क्या-क्या प्रभाव पड़ने जा रहा है। उम्मीद करता हूं आपको यह पसंद आया होगा। जो दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। और कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें आपको वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।